नमस्कार सातियों आपका फिर से स्वागत है हमारे यूटूब चैनल हिस्टोरिकल पेले सेज में आज हम आपको बताने जा रहे हैं कहानी दिल्ली के उस माल्चा महल की जहां भूत के डर से कोई नहीं जाता माल्चा महल दिल्ली के उन जग़ों में से एक है जहां लोग आज भी जाने से पहले कई बार सोचते हैं और बाकी लोग वाँ नए जाने की चेतावनी देते हैं माल्चा महल का इतियास 700 साल पहले शुरू हुआ था जी नहीं भाईयों ने हमारे चैनल को सब्सकाइब नहीं किया वो जल्चे जल्च कर दें अब इस माल्चा महल का क्या है इतियास वो आपको हम विस्तार से बताने जा रहे हैं दिल्ली के चाने के पूरी में सरदार पटेल मार्क पर जंगल में करीब 5 किलोमेटर अंदर यह है इस मारक स्थीत है इसे माल्चा महल या माल्चा विस्त दरी कहा जाता है इसे फिरोसा तुगलक ने बनवाया था तुगलक द्वारा बनवाई गई यह एक शिकार गए है इसमें तीन मुद्के कक्स है बीच वाड़ा कक्स बड़ा है यह लगबग चोकोर है तुगलक शिकार पर निकलने के समय इसका उप्योग करता था इसको लेकर एक दिल्चप्स कहानी है महल को लेकर वो हम आपको बताने जा रहे है इस महल को लेकर कहानी कुछ दिल्चप्स है अवत के आखरी नवाब वाजिद अली साहा को 1856 में अंग्रेजों ने सता से बैदेखल कर दिया था उन्हें कोलकत्ता जेल में डाल दिया गया जहां उन्होंने अपने जीवन के आखरी 26 साल गुजारे जब 1947 में देश को आजादी मिली तब तक वाजिद अली साहा का खांदान इदर उदर बिकर चुका था बेगम विलायत महल 1970 कैद के करीब लोगों के सामने आई उनका दावा था कि जो अवद के अंतिम नवाब वाजिद अली साहा की परपोती है वह भारत सरकार से उन तमाम जाइदात के बदले मौवजे की मांग कर रही थी जिसें भारत सरकार ने उनके दादा परतादा से जब्त कर लिया था जब विलायत महल की मांगों पर कोई सुनवाई नहीं हुई तो एक दिन अचानक उन्होंने नई दिल्ली रेलवे इस्टेशन के वी आई पी लाउंज को अपना कर बना लिया दस साल तक उन्हें वहां से हटाने की नाकाम कोशिशें रही आखिरकार सरकार ने उन्हें मालचा महल दे दिया विलायत महल ने सरकार के इस प्रस्ताव को सविकार कर लिया और बेटे प्रिंस अली रजा और बेटी सकीना महल के साथ मालचा महल में आ गई वो अपने साथ आठ कुत्तों को भी लेके आई थी बस ये नाम का महल था ने तो इसमें बिजली थी ना पानी और ना ही खिड़की दरवाजे जंगली जानुरों को रोकने के लिए इस महल में चारों ओर से लोही की जालियां लगी थी बेगम विलायत महल और प्रिंस अली रजा के जीते जी यहां किसी को कदम रखने की इजाज़त नहीं थी वो आम लोगों के मिलना पसंद नहीं करते थे न तो कोई वहां आता था और नहीं वो कहीं जाते थे महल के बाहर मोटे अक्सरों में लिखा था कि यहां परवेश करनम मना है नहीं तो गोली मार दी जाएगी माल्चा महल में आने के तकरीबन दस साल बाद 62 साल की उमर में बेगम विलायत महल ने आत्मेहत्या कर ली थी कुछ साल पहले बेगम सकेना महल भी गुजर गई प्रिंस अली रजा कई साल से बेहत गरीबी में अकेले रहते थे नॉम्बर 2017 में उनका भी देहन्त हो गया कहा जाता है कि भूग से उनकी मोट हो गई मोट के बारे में करीब एक महा बाद बता चल सका बता दें कि इस महल तक पहुचना कठिन है जंगल में करीब डेड़ किलोमेटर सडक के द्वारा एक सकड़ा रस्ता उन्चा की ओर चाता है जिस पर करीब तीस मीटर आगे जाने पर एक खंडर दिखाई देता है अब ये खंडर चमकादरों को भरा पड़ा है नवाब के परिवार के लोगों का फूटा फूटा सावान यहां बिकरा पड़ा है कुछ लोग इसे भूतिया महल कहते हैं और वे इसे इसी नजरिया से देखते हैं ये इतनी वीरान है कि शाम के समय यहां कोई जाने की हिम्मत नहीं कर सकता आसपास के लोग बताते हैं कि रात में उनको यहां कुत्तों के भूखने की आवाज के साथ साथ किसी के रोने की आवाज भी आती है तो धन्यवाद दोस्तों यहां आसा करते हैं कि हमारे दुआरा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी आप हमारे चैनल को सबस्काइब जरूर कर ले ताकि ऐसे ही वीडियो जापको और मिल सके हैं और अगर आप किसी भी जगह के बारे में वीडियो चाहते हैं तो हमें कमेंट करके जरूर बताएं ताकि हम उस जगह पर वीडियो बना सके हैं तो धन्यवाद दोस्तों फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ तक तक धन्यवाद दोस्तों